मैं आपको एक रियल एग्जांपल दिखाने जा रहा हूं, रियल एग्जांपल कि साढ़े चौदह सौ GPV का बिजनेस होने के बावजूद भी ये डायरेक्टर क्वालिफाइड नहीं बने। अब उसका नमस्कार मेरे मित्रों, मैं ankit kesharwani आपका अपने इस YouTube channel Ankit-TheKesharwani में आपका स्वागत करता हूं। 1450 GPV करने के बावजूद भी मेरी टीम से एक व्यक्ति रह गए नॉन क्वालिफाइड डायरेक्टर। उनको एक भी रुपए नहीं बना, उनको डायरेक्टर bonus नहीं मिला, उनको बाइक bonus नहीं मिला। अगर आप भी modicare में सीरियसली काम कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाली है। मैं आपको modicare new plan 2022 के तहत किस हिसाब से आपको कब कितना पे आउट मिलेगा उसके बारे में इस वीडियो में मैं बताने जा रहा हूं। modicare ने एक सर्कुलेशन जारी किया हुआ है जिसमें modi care ने यह बताया है कि किस किस केस में आपका पैसा बनेगा, किस किस केस में आपका पैसा नहीं बनेगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक बड़े ध्यान से सुनिएगा क्योंकि ये आपके पे आउट से रिलेटेड है और ये चीज़ अगर आपने गलती कर दी तो आपकी इनकम हो जाएगी जीरो, भले ही आपने 6000 GPV का बिजनेस किया हो। तो वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो, वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा और मुझे सपोर्ट करने के लिए इस चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि modi care से जुड़ी सटीक जानकारी सिर्फ आपको इसी चैनल पे मिलने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए कुछ नए टर्म्स के बारे में हम बात करते हैं जो modi care ने अपने समीर मोदी ग्लोबल प्लान में अनाउंसमेंट किया हुआ है। बड़े ध्यान से सुनिएगा, समझिए क्या क्या है, कंपनी क्या कह रही है। कंपनी ने एक नया टर्म लॉन्च किया है या एक नई रैंक बोल सकते हैं उसको लॉन्च किया, जिसको कंपनी ने नाम दिया हुआ है नॉन क्वालिफाइड कंसल्टेंट। जैसे अभी तक आपने सुना है नॉन क्वालिफाइड डायरेक्टर, अब नॉन क्वालिफाइड कंसल्टेंट भी एक नई रैंक बनाई गई है। अब ये रैंक है क्या समझिएगा, कंपनी क्या कह रही है। अगर आपका GPV या तो 5% है या तो 8% है, या दस, दस परसेंट है या तो 11% है, या आपने 1200 पीवी से भी ज्यादा का GPV बिजनेस किया हुआ है लेकिन आपने खुद की 30 पीवी की शॉपिंग नहीं की। ध्यान सुनिएगा, आपकी रैंक कोई भी हो, 5%, 8%, 10%, 11%, लेकिन 30 पीवी की अगर आपने शॉपिंग नहीं किया है तो आपकी रैंक मानी जाएगी नॉन क्वालिफाइड कंसल्टेंट, और इस केस में आपको एक भी रुपए नहीं आएगा। बड़े ध्यान सुनिएगा, 30 पीवी की अगर आपने शॉपिंग नहीं की तो आपके नीचे चाहे जितने रुपए का बिजनेस हो चुका हो, जितने भी GPV का बिजनेस हो चुका हो, एक भी रुपए आपके बैंक अकाउंट में नहीं आएंगे और ना ही बनेंगे एक भी रुपए आपके। पहला पॉइंट समझ में आया? चलिए दूसरे पॉइंट्स की बात करते हैं। दूसरा पॉइंट्स क्या है कि अगर आप नॉन क्वालिफाइड कंसल्टेंट हैं, ठीक है, और आपने अपने नीचे 1200 GPV का भी बिजनेस कर लिया या उससे भी ज्यादा कर लिया और आपने 30 पीवी की शॉपिंग नहीं की तो आपके बैंक अकाउंट में एक भी पैसा नहीं आएगा। ये वही पॉइंट है जो मैंने आपको बताया हुआ है। अब समझिए, दूसरा पॉइंट समझने की कोशिश करिए। अब मान लीजिए आप कंसल्टेंट है और आपने खुद की 30 पीवी की शॉपिंग कर ली। बड़े ध्यान से सुनिएगा तीसरा पॉइंट, आपने 30 पीवी की शॉपिंग कर ली, लेकिन आपके नीचे टीम ने जो काम किया उनके काम करने से आपका जो टोटल GPV हो गया, मान लो वो 1450 हो गया, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा? इस केस में कंपनी क्या कह रही है कि ना ही आपको डायरेक्टर bonus मिलेगा, ना ही आपको बाइक bonus मिलेगा, ना ही आपको नेशनल ट्रैवल फंड मिलेगा। ये तीन इनकम आपको नहीं आएगी। आपको जो आएगी वो सिर्फ आएगी परफॉर्मेंस bonus, मतलब 5% से 11% के बीच का जो डिफरेंशियल इनकम है वही आने वाला है। क्योंकि डायरेक्टर बनने के लिए अगर आपके नीचे 1200 GPV का बिजनेस हो जाता है तो आपको मिनिमम 60 पीवी की शॉपिंग करनी थी, जो कि आपने नहीं किया है, इसलिए वो तीन तरह की इनकम नहीं आएगी और आपको बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। तो एक चीज का याद रखिएगा, अगर आपका GPV बिजनेस 1200 हो रहा है तो आप मेक श्योर करिए कि आपकी 60 पीवी की शॉपिंग हो चुकी चाहिए, वो भी महीना खत्म होने से पहले। चलिए और बात करने की कोशिश करते हैं। अब जितने भी नॉन क्वालिफाइड कंसल्टेंट बनते हैं, नॉन क्वालिफाइड कंसल्टेंट मतलब उनके नीचे जितने भी GPV का बिजनेस हुआ है, चौथे पॉइंट्स की बात कर रहा हूं, जितने भी GPV का बिजनेस हुआ है लेकिन उन्होंने 30 पीवी की शॉपिंग नहीं की है, तो वो सारा बिजनेस आपके अपलाइन को चला जाएगा। बड़े ध्यान सुनिएगा, सारा बिजनेस आपके अपलाइन को वो चला जाएगा, क्योंकि आपकी रैंक होगी जीरो और जितने भी पीवी का बिजनेस होगा वो आपके अपलाइन के पीजीपीवी में काउंट हो जाएगा। तो इस चीज को याद रखिएगा, ठीक है। चलिए पांचवें पॉइंट्स की बात करते हैं। तो कंपनी क्या कह रही है कि मान लीजिए किसी भी एक लीग में आपका कोई भी एक क्वालिफाइड डायरेक्टर बन जाता है या उससे ज्यादा रैंक हो जाती है, और उनके और आपके बीच में अगर कोई नॉन क्वालिफाइड डायरेक्टर होता है तो उसका पीजीपीवी अब नए प्लान के अकॉर्डिंग रोल अप नहीं होगा। उसकी रैंक नॉन क्वालिफाइड डायरेक्टर होगी, लेकिन उसका जो रोल अप है, मतलब उसने जो साइड से बिजनेस किया हुआ है वो अगर 900 पीवी से कम है तो उसका रोलअप आपके रोलअप में नहीं ऐड होगा ये नए प्लान के अकॉर्डिंग। तो सिंपल सी बात क्या है कि अगर आपके नीचे कोई भी व्यक्ति किसी भी जनरेशन में हो, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, दसवीं जनरेशन में अगर कोई 1200 पीवी का बिजनेस करके क्वालिफाइड डायरेक्टर बन जाता है तो उस लेग से आपको रोलअप पीवी नहीं आने वाला है। modi care के नए प्लान में रोलअप पीवी का कॉन्सेप्ट खत्म हो गया है। सरल शब्दों में समझ लीजिए, मैं आपको समझाना चाहता हूं, बड़े सरल शब्दों में समझ लीजिए कि जो लोग भी डायरेक्टर रैंक से नीचे हैं उनको मैंडेटरी है अपना परफॉर्मेंस bonus लेने के लिए 30 पीवी की शॉपिंग करनी है महीना खत्म होने से पहले। जिनके नीचे 1200 GPV का बिजनेस हो जाता है और वो चाहते हैं कि उनका डायरेक्टर bonus बने तो उनको मैंडेटरी है 60 पीवी की शॉपिंग करना modi care के नए प्लान के अकॉर्डिंग। तो अभी तक अगर आप ये गलती कर रहे हैं तो ये गलती बिल्कुल भी मत करिए। मैं आपको एक रियल एग्जाम्पल दिखाने जा रहा हूं, रियल एग्जाम्पल कि साढ़े चौदह सौ GPV का बिजनेस होने के बावजूद भी ये डायरेक्टर क्वालिफाइड नहीं बने। अब उसका रीजन क्या है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, क्योंकि मैंने सारे कारण आपको बता दिए, फिर भी मैं आपको बता देता हूं। देखिए ये जो स्क्रीनशॉट दिख रहा है मेरी टीम से है। स्क्रीनशॉट क्या है कि इन्हों, इनके नीचे GPV का बिजनेस हुआ चौदह सौ चौवन GPV के आसपास का बिजनेस हुआ, लेकिन अगर आप गौर करेंगे तो इन्होंने लगभग लगभग सत्तावन पीवी की शॉपिंग की हुई है, सत्तावन पीवी की शॉपिंग की है। अगर ये तीन पीवी की शॉपिंग करके साठ पीवी की शॉपिंग कर लेते तो ये क्वालिफाइड डायरेक्टर कहलाते, लेकिन ड्यू टू 57 पीवी ये नॉन क्वालिफाइड डायरेक्टर कहलाएं। इनको सिर्फ परफॉर्मेंस bonus आया, इनको डायरेक्टर bonus दुनियादारी जो मिलता है वो नहीं आया है। तो आप ऐसी गलती बिल्कुल भी मत करिएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको कुछ नई जानकारी मैं दे के गया होऊंगा, और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दीजिएगा। वीडियो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।